विदेशी यात्रियों के यात्रा वृतांत। सबसे पहले अल बरूनी। अल बरूनी का जन्म नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में ख्वारिज्म, जो कि अभी उज्बेकिस्तान में पड़ता है, वहीं पर हुआ था। अल बरूनी कई भाषाओं को जानता था, जिसमें सीरिया, सीरियाई भाषा, फारसी, हिब्रू और संस्कृत शामिल है। एक हजार सत्रह ईस्वी में ख्वारिज्म पर आक्रमण के बाद महमूद गजनवी यहाँ से अनेक विद्वानों और कवियों को अपने साथ राजधानी गजनी ले गया था, जिसमें एक अल बरूनी भी शामिल था। अल बरूनी बंधक के रूप में गजनी आया था, लेकिन धीरे धीरे उसे शहर पसंद आने लगा और सत्तर वर्ष की आयु में अपने मृत्यु तक शेष जीवन वहीं बिताया था। गजनी में ही अल बरूनी को भारत के प्रति रुचि विकसित हुई। अल बरूनी ने ब्राह्मण पुरोहितों और विद्वानों के साथ अनेक वर्ष व्यतीत किए और संस्कृत धर्म दर्शन का ज्ञान प्राप्त किया। अनेक भाषाओं में दक्षता हासिल करने के कारण अल बरूनी भाषाओं की तुलना व ग्रंथों का अनुवाद करने में सक्षम था। उसने अनेक संस्कृत कृतियों, जिसमें पतंजलि का व्याकरण ग्रंथ भी था, उसका अनुवाद अरबी में किया था। अगला आएगा किताबुल हिंद। किताबुल हिंद किताबुल हिंद ये एक रचना है। किताबुल हिंद एक रचना है जो कि अल बरूनी द्वारा अरबी में लिखी गई है। अल बरूनी द्वारा अरबी में लिखी गई पुस्तक है किताब उल हिंद। इसकी भाषा सरल है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है। यह धर्म, दर्शन, त्योहार, खगोल विज्ञान, रीति रिवाज, प्रथा, सामाजिक जीवन, माप तौल और मापन विधि, मूर्तिकला और कानून के कानून के विषय के बारे में अस्सी अध्यायों में ये बटा है किताबुल हिंद। अल बरूनी ने प्रत्येक अध्याय में एक विशिष्ट शैली का प्रयोग किया, जिसके आरंभ में एक प्रश्न होता था, फिर संस्कृतवादी परंपराओं पर आधारित वर्णन और अंत में अन्य संस्कृतियों के साथ तुलना की जाती थी। इन समस्याओं की जानकारी होने पर भी अल बरूनी लगभग पूर्ण रूप से ब्राह्मणों द्वारा रचित कृतियों पर आश्रित रहा। वह भारतीय समाज को समझने के लिए वेद, पुराण, भागवत गीता, पतंजलि की कृति व मनुस्मृति पर निर्भर रहा। संस्कृत के विषय में अल बरूनी लिखता है कि संस्कृत भाषा सीखना सरल नहीं है, क्योंकि अरबी भाषा की पहुंच बहुत विस्तृत है। वह बताता है कि इस्लाम में सभी लोगों को समान माना जाता था तथा भिन्नताएं केवल धार्मिकता के पालन में थी। जाति व्यवस्था के संदर्भ में ब्राह्मणवादी व्यवस्था को मानने के बाद भी अल बरूनी ने अपवित्रता की मान्यता को स्वीकार नहीं किया। उसके अनुसार जाति व्यवस्था में निहित अपवित्रता की धारणा प्रकृति के नियम के विरुद्ध है। अलबरूनी ने यह भी लिखा है कि प्रत्येक वस्तु जो अपवित्र हो जाती है, पवित्रता को पुनः प्राप्त करने का प्रयास करती है और उसमें सफल भी होती है। अलबरूनी लिखता है कि वैश्य और शूद्र वर्ण के बीच अधिक अंतर नहीं है। ये दोनों एक साथ ही शहर व गाँव में रहते थे। जाति व्यवस्था के विषय में अलबरूनी का विवरण संस्कृत ग्रंथों से पूर्ण रूप से प्रभावित है। यद्यपि अंत्यज सामाजिक प्रताड़ना के शिकार थे, परंतु फिर भी अर्थतंत्र का हिस्सा थे। Ibn Battuta Ibn Battuta Ibn Battuta का जन्म हुआ था टाजियर, मोरक्को में। इब्न बतूता का जन्म टाजियर, मोरक्को के एक सम्मानित परिवार में हुआ, जो इस्लामी कानून अथवा शरिया पर अपना विशेषज्ञता के लिए प्रसिद्ध था। इब्न बतूता इब्न बतूता का जन्म हुआ था मोरक्को या टाजियर। इब्न बतूता पुस्तकों के स्थान पर यात्राओं से अर्जित अनुभव को ज्ञान का स्रोत मानता था। भारत प्रस्थान से पहले वह Mecca, Syria, Iraq, Yemen, Oman और पूर्वी अफ्रीका के अनेक तटीय बंदरगाहों की यात्रा कर चुका था। मध्य एशिया के मार्ग से होकर इब्न बतूता तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में स्थल मार्ग से सिंध पहुँचा था। मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। इब्न बतूता इस पद पर अनेक वर्षों तक रहा। फिर उसने सुल्तान का विश्वास खो दिया और उसे कैद कर लिया गया। फिर बाद में उसको राजकीय सेवा में लिया गया। मोहम्मद बिन तुगलक ने 1342 ईस्वी में मंगोल शासक, चीन के मंगोल शासक के पास सुल्तान के दूत के रूप में जाने का आदेश दिया इब्न बतूता को। उसने व्यापक रूप से चीन में यात्रा की यात्रा की और बीजिंग तक गया था, परंतु वहाँ लंबे समय तक नहीं रह सका और तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में घर जाने का निश्चय किया। तेरह सौ चौवन ईस्वी में वह घर वापस आ गया। इब्न बतूता ने रेहला नामक पुस्तक लिखी है। इब्न बतूता ने रेहला नामक पुस्तक लिखी है, जिसमें भारत से संबंधित जानकारी मिलती है। चीन के विषय में उसके वृतांतों की तुलना मार्को पोलो, जो कि वेनिस यात्री था, उसी से की जाती है। चीन के विषय में इब्न बतूता का वृतांतों का तुलना जो है वो मार्को पोलो, जो कि तेरहवीं सदी का वेनिस यात्री था, उसी से की जाती है।
उस समय यात्रा करना अधिक असुरक्षित था। इब्न बतूता अनेक बार डाकुओं के आक्रमणों से परेशान हुआ है। यही कारण है कि वह अपने साथ, अपने साथियों के कारवां में चलना पसंद करता था, अकेला नहीं चलता था, साथियों के कारवां में चलता था। इब्न बतूता एक हठीला यात्री था। जब वह वापस गया तो स्थानीय शासक के निर्देश पर उसकी कहानी या वृत्तांतों को दर्ज किया गया। इब्न बतूता द्वारा नारियल का वर्णन एक प्रकृति के विस्मयकारी वृक्ष के रूप में किया गया है। भारतीय इससे रस्सी बनाते हैं, लोहे की कील के बजाय इससे जहाज़ को सिलते हैं। इब्न बतूता पान का भी वर्णन करता है। वह नारियल व पान से पहले से परिचित नहीं था। इब्न बतूता के अनुसार दिल्ली भारत का सबसे बड़ा शहर था। प्राचीन नगर दौलताबाद जो महाराष्ट्र में था, वो भी अत्यधिक बड़ा था, जिसमें 28 द्वार थे, जिसमें बदायूं दरवाज़ा सबसे विशाल था। मांडवी द्वार के भीतर एक अनाज की मंडी थी। देहली शहर में एक सुंदर कब्रगाह थी, जिससे चमेली व गुलाब जैसे फूल उगाए जाते थे, जो सभी मौसमों में खिले रहते थे। अधिकांश नगरों में एक मस्जिद और एक मंदिर होता था। बंद नगरों में नर्तकों, संगीतकारों और गायकों के सार्वजनिक प्रदर्शन के लिए स्थान चिन्हित होते थे। इब्न बतूता को शहर की समृद्धि का वर्णन करने में अधिक रुचि नहीं थी। ताराबाद, दौलताबाद में पुरुष व महिला गायकों का बाज़ार था। ताराबाद और दौलताबाद में ताराबाद और दौलताबाद में पुरुष और महिला गायकों का बाज़ार था। इब्न बतूता डाक प्रणाली संचार व्यवस्था का विवरण देता है। इब्न बतूता डाक प्रणाली की कार्यकुशलता देखकर चकित हो गया। इसमें न केवल लंबी दूर तक, दूरी तक सूचना भेजना व उधार प्रेषित करना था, बल्कि अल्प सूचना पर माल भेजना भी था। डाक प्रणाली इतनी कुशल थी कि जहाँ सिंध से दिल्ली की यात्रा में पचास दिन लगते थे, वहीं गुप्तचरों की खबर सुल्तान तक इस डाक व्यवस्था के माध्यम से मात्र पाँच दिनों में पहुँच जाती थी। लगभग सभी व्यापारिक मार्गों पर सराय और विश्राम गृह स्थापित किए गए थे। बर्नियर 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 फ्रांसीसी चिकित्सक, राजनीतिज्ञ, दार्शनिक और इतिहासकार था। बर्नियर फ्रांसीसी चिकित्सक, राजनीतिज्ञ, दार्शनिक और इतिहासकार था। बर्नियर सोलह से सोलह सौ अड़सठ ईस्वी तक शाहजहां के ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में और बाद में मुगल दरबार में एक अर्मियाई अर्मीनियाई अमीर दानिशमंद खान के साथ एक बुद्धिजीवी और वैज्ञानिक के रूप में मुगल दरबार में रहा था। उसने अपनी प्रमुख कृति को फ्रांस के शासक लुई चौदहवें को समर्पित किया था। बर्नियर ने अपनी प्रमुख कृति को फ्रांस के शासक लुई चौदहवें को समर्पित किया था। प्रत्येक दृष्टांत में बर्नियर भारत की स्थिति को यूरोप से नीचे दिखाता है। बर्नियर के कार्य फ्रांस में 1670 से इकहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुए और अगले पाँच वर्षों में अंग्रेजी, डच, जापानी, इतालवी भाषा में इसका अनुवाद हुआ। बर्नियर ने अनेक बार मुगल सेनाओं के साथ यात्रा की। एक बार वह कश्मीर भी गया। बर्नियर की कृति ट्रेवल इन मुगल एम्पायर थी। बर्नियर की कृति, बर्नियर की रचना जो है वो ट्रेवल इन मुगल एम्पायर इसका नाम है। भूस्वामित्व पर बर्नियर कहता है कि यूरोप के विपरीत भारत में निजी भूस्वामित्व का अभाव था। मुगल सम्राट सारी भूमि का स्वामी स्वामी था। मुगल सम्राट सारी भूमि, सम्राट सारी भूमि का स्वामी था, जो इसे अपने अमीरों के बीच बांट देता था। अर्थव्यवस्था के लिए यह हानिकारक हुआ। राजकीय भूस्वामित्व के आधार पर, राजकीय भूस्वामित्व के कारण भूधारक भूमि अपने बच्चे को नहीं दे सकते थे, इसलिए वे भूमि में सुधार व निवेश में रुचि नहीं लेते थे। इस कारण से कृषि का विकास अवरुद्ध हुआ। बर्नियर लिखता है कि भारत में मध्य वर्ग नहीं था। हिंदुस्तान के बारे में उसने लिखा कि यहाँ की कृषि अच्छी नहीं है। कृषि योग्य भूमि का एक बड़ा हिस्सा श्रमिकों के अभाव में कृषि विहीन है। यहाँ की हवा दूषित है। बर्नियर चेतावनी देता है कि यदि यूरोपीय शासकों ने मुगलों का अनुसरण किया तो पूरा यूरोप तबाह हो जाएगा। बर्नियर हिंदुस्तान की अधिकांश समस्याओं की जड़ निजी भूस्वामित्व के अभाव को मानता था। फ्रांसीसी दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने उसके या, यात्रा वृतांत का प्रयोग प्राच्य निरंकुशवाद की धारणा को विकसित करने में किया। इसी आधार पर मार्क्स ने एशियाई उत्पादन पद्धति का सिद्धांत किया। एक भी एक भी सरकारी मुगल दस्तावेज़ यह इंगित नहीं करता है कि राज्य ही मुख्य का भूमि का एकमात्र स्वामी था। शिल्पकारों के संदर्भ में बर्नियर कहता है कि शिल्पकार मूल रूप से आलसी होते थे। जो भी निर्माण करता था वह अपनी आवश्यकता या बाध्यता के कारण करता था। शिल्पकारों के पास अपने उत्पादों को बेहतर बनाने की कोई प्रेरणा नहीं थी, क्योंकि मुनाफे का अधिग्रहण राज्य द्वारा किया जाता था। इसलिए उत्पादन प्रत्येक जगह पतनोन्मुख था। हालाँकि वह यह भी सूचना देता है कि संपूर्ण विश्व से बड़ी मात्रा में बहुमूल्य धातुएँ भारत आती थी। नगर के विषय में वह लिखता है कि सत्रहवीं सदी में लगभग पंद्रह प्रतिशत भारतीय जनसंख्या नगरों में रहती थी। यह अनुपात उस समय के यूरोप से अधिक था। इसके बावजूद इसके बावजूद भी बर्नियर भारतीय नगरों को शिविर नगर कहता है, जिसका आशय उन नगरों से है जो अपने अस्तित्व के लिए राजकीय शिविरों पर निर्भर थे। उसका कहना है कि वे नगर राजकीय दरबार के आगमन के साथ अस्तित्व में आते हैं।